दोस्तों, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी palak paneer ki sabji. तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे लिया है एक पाव पनीर और इसे मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे गैस पर कढ़ाई जो है चढ़ा दिया है ऑयल डालकर, और ऑयल भी हमारा गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे पनीर को। तो पनीर को हम इसमें डाल रहे हैं और पनीर डालने के बाद हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच अदरक लहसुन, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है, और साथ ही तीन मीडियम साइज़ के टमाटर जिसे मैंने कट कर लिया है, और एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे मैंने कट कर लिया है। और यहाँ पर हम ले रहे हैं पालक। पालक को हमने अच्छे से धो लिया है और अब हम इन तीनों का पेस्ट तैयार करेंगे। मिक्सी में पीस लेंगे और इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो पनीर भी हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो अब हम सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ऑयल हमारा गर्म ही है, तो इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच जीरा और एक चम्मच सरसों के दाने और एक चम्मच अदरक लहसुन चॉप किए हुए भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे हम थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। और ये है पालक, टमाटर और प्याज का पेस्ट। तो अदरक लहसुन हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और अब हम इसमें पेस्ट को डाल रहे हैं और अब हम इसे अच्छे से मिला देंगे और मिला करके इसे पकाएँगे जब तक कि ये अच्छे से पक नहीं जाता। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा काजू, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें। तो अब ये थोड़ा सा पक चुका है, तो इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर। और एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है, अगर आप इसमें तीखा और डालना चाहते हैं तो आप इसमें तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इसे हम थोड़ी देर और अच्छे से पकाएंगे। तो अब ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और अब हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच शाही पनीर मसाला। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब हम इसमें डालेंगे अपने फ्राई किए हुए पनीर को और पनीर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर मसालों के साथ पनीर को हम पका लेंगे।
तो पनीर भी अब थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं और आ, मसाले भी हमारे गाढ़े हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ कटा हुआ नींबू का रस। आप इसमें चाहें तो दही भी डाल सकते हैं, दो चम्मच, बट मैं इसमें नींबू डाल रही हूँ। पनीर में थोड़ा सा खट्टापन डालने से इसका टेस्ट जो है दोगुना हो जाता है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। और अब हम इसे फाइनली अच्छे से मिला लेते हैं। और लीजिए बन कर के तैयार है palak paneer ki sabji। और अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों, एक बार ज़रूर बनाइए इस तरीके से palak paneer की टेस्टी सब्जी और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी और ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।